क्या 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 इधर चल क्या रहा है? अरे notification आया क्या दिसंबर का? ए भैला जाने, अगर notification नहीं आया तो पढ़ाई नहीं करेंगे क्या? चला वे। Hello everyone, welcome back once again to the channel जिसका नाम है Psycho Professor. तो आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे विषय मनोविज्ञान यूजीसी द्वारा आपका जो सिलेबस होने वाला है, किसके लिए, सेशन 2022 दिसंबर के लिए। ऑलरेडी इसको हम डिस्कस कर चुके हैं, बट स्टिल फिर भी हम देखेंगे 2023 के लिए अपडेटेड सिलेबस के रूप में। लोग अलग-अलग वीडियो बना देते हैं, बट ठीक है, इसको सिलेबस वही है, ठीक है। तो हम इसको देखेंगे 2023 में क्या पढ़ना है हमको ख़ास तौर से हमारे मनोविज्ञान के लिए। ऑलराइट, ओके। तो इसके अंदर क्या-क्या होता है आपके पास? आपके पास यहाँ देखिए क्या लिखा है, पाठ्यक्रम 10 इकाइयों में विभक्त है। मतलब आपके पास कितनी यूनिट्स मिलेंगी? आपको मिलेंगी 10 यूनिट्स, ठीक है। सवाल कितने होते हैं, थोड़ा सा पैटर्न समझते हैं पेपर का। सवाल देखिए यहाँ पे जो लिखा हुआ है, इससे कोई सरोकार नहीं है आपको और ना ही हमको। पेपर आपके दो होंगे, पहला होगा आपका पेपर 1 और पहला, दूसरा होगा आपका पेपर 2। पेपर 2 जो होगा इसमें आपके कितने प्रश्न होंगे? पेपर 2 के अंदर आपके होंगे यहाँ पे 100 क्वेश्चंस, 100 प्रश्न यहाँ पे होंगे और पेपर 1 के अंदर आपके 50 प्रश्न होंगे, ठीक है। मिनिमम आपको फोर्टी, फोर्टी परसेंट लाना होता है, वो जो क्राइटेरिया है, ठीक है, उसका आप ध्यान रखें। और हम चलते हैं हमारे सिलेबस के ऊपर। ऑल राइट, तो ये रहा आपका सिलेबस। यहाँ पे सबसे पहले क्या-क्या पढ़ना है हमको, यहाँ पे आपको दिख रहा है इकाई 1, मतलब यूनिट नंबर 1, जिसमें से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, काफ़ी कम चीज़ें इसमें से आती हैं, ठीक है, बट है तो पढ़ना पड़ेगा। मनोविज्ञान का आविर्भाव, है ना, मनोविज्ञान का उदय किस प्रकार से हुआ, साइकोलॉजी पैदा किस प्रकार से हुई, इस दुनिया में आई कैसे, ठीक है। जैसे आप सभी पैदा होते हैं, ठीक है, फिर आप में डीएनए मिलता है, जीन्स मिलते हैं, क्रोमोसोम, न्यूक्लियस, न्यूक्लियाई, ये सब चीज़ें होती है, तब जाके आपका बनता है ब्रेन, ब्रेन के अंदर होते हैं न्यूरॉन्स, ठीक है। तो लेकिन उसके पहले स्टार्टिंग कहानी होती है, कहानी स्टार्ट होती है उस अंडे से, है ना, उस एग से कहानी होती है जहाँ पे ये स्पर्म आके इसको फर्टिलाइज करता है और आगे की कहानी बढ़ती है, ठीक है, ओके। तो इसी प्रकार से हमको देखना है कि मनोविज्ञान का जो अंडा था वो किधर से आया, दर्शन से आया, ठीक है, ओके। सबसे पहले क्या पढ़ना है, कुछ प्रमुख प्राच्य पद्धतियों में मनोवैज्ञानिक चिंतन क्या-क्या किया गया है। यहाँ पे है आपका भगवत गीता के बारे में पढ़ना है, बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ना है, सूफीवाद तथा समाकलित योग। इसी के साथ साथ भारत में शैक्षिक मनोविज्ञान, स्वतंत्रता पूर्व युग, उसके पहले क्या हुआ, स्वतंत्रता के बाद क्या हुआ, 1970 में क्या हुआ, ठीक है। फिर सामाजिक मुद्दों को संशोधित करने की ओर कदम, फिर 1980 का दशक, स्वदेशीकरण, स्वदेशी, 1990 का दशक, रूपावली संबंधी सरोकार, विषयानुसात्मक पहचान का संकट, ओ my God, 2000 का दशक। इतना सब नहीं, आपको केवल ये पढ़ना है मनोविज्ञान इंडिया में कैसे क्या चला, क्या क्या हुआ, वो सब आपके काम की चीज़ें हैं। और मेन यहाँ पे आपको सूफीवाद, बौद्ध धर्म, भगवत गीता, इस पे आपको ध्यान देना है।
ओके, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे हम पाश्चात्य की। यहाँ थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, यहाँ से फिलोसफी आपकी अच्छी उठती है। तो यहाँ पे आपको पाश्चात्य में क्या करना है, सबसे पहले यूनानी विरासत, ठीक है, यूनानी स्कूल, यूनानी विरासत की बात करनी है। फिर मध्यकाल और आधुनिक काल, मॉडर्न एज में और मिडीवल पीरियड में क्या क्या हुआ, है ना। जो स्पा की बात करते हैं वो स्पा में क्या हुआ, क्या क्या चीज़ें हो रही थी वहाँ पे। फिर यहाँ से आपका आएगा मेन जर्मनी स्टार्ट होगा आपका, जर्मनी के बाद अमेरिका स्टार्ट होगा, यानी कि संरचनावाद की बात करनी है हमको, स्ट्रक्चरलिज्म की बात करनी है, प्रकार्यवाद फंक्शनलिज्म की बात करनी है, फिर मनोविश्लेषणात्मक गेस्टाल्ट की बात करनी है, व्यवहारवाद की बात करनी है, मानवतावादी। अब देखिए ये सब जो टॉपिक है, ऐसा नहीं कर सकते आप यूनिट वन से सवाल नहीं आया, ठीक है। ये सब जो टॉपिक है हो सकता है आपको रिलेट करके पूछ ले, कहाँ पे रिलेट करके पूछ ले आपकी seventh unit, eighth unit, ninth unit, जहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको क्या दी गई हैं, आपको काफ़ी डिटेल्ड में दी गई हैं, ठीक है। वहाँ से आपको रिलेट करके पूछ सकता है, इस बात का आप ध्यान रखें। अस्तित्व परक, परावैयक्तिक, संज्ञानात्मक परिक्रमण और बहुसंस्कृतिवाद, ठीक है, इस पे सवाल आपको आया था इस बार भी 2022 के पेपर में। शैक्षणिक मनोविज्ञान के चार संस्थापक, ठीक है, शैक्षणिक मनोविज्ञान की बात हो रही है, ध्यान दें यहाँ पे। वुंट, फ्रॉइड, अरे फ्रॉइड को फ्रॉइड तो लिख देते कम से कम सर, फ्रॉइड, जेम्स और डीथे, इन्होंने क्या बताया शैक्षणिक मनोविज्ञान के चार संस्थापक जो थे, इनके बारे में भी हम देखेंगे। फिर बात करेंगे हम मुद्दे की, अरे बाप रे बहुत गंभीर मुद्दे हैं यहाँ पे, कौन कौन से हैं, प्रयोगात्मक वैश्लेषिक रूपावली, तार्किक अनुभववाद के प्रति कठोर लगाव के फलस्वरूप मनोविज्ञान पर संकट, आधुनिक मनोविज्ञान पर भारतीय प्रभाव, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है लेकिन सवाल हमको मिलता नहीं है। इसका सवाल कहाँ मिलेगा हमको, यूपीएससी में मिलेगा। ओके, ज्ञान रूपावली के अनिवार्य पहलू, सत्ता मीमांसा इंपॉर्टेंट, ज्ञान मीमांसा इंपॉर्टेंट तथा प्रणाली विज्ञान, ठीक है, ये सब सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। पाश्चात्य मनोविज्ञान की रूपावलियाँ, ठीक है, वेस्टर्न में क्या क्या था, प्रत्यक्षवाद, उत्तर प्रत्यक्षवाद, क्रिटिकल पर्सपेक्टिव। अब क्रिटिकल पर्सपेक्टिव को नहीं लिखा है तो नहीं लिखा है, है ना, हम अंग्रेजी में पढ़ेंगे। सामाजिक रचनावाद, अस्तित्वपरक घटना विज्ञान तथा सहकारी जांच, ओके, कौन सी यहाँ पे जांच होगी उसको भी हम देखेंगे। और क्या पढ़ना है हमको, रूपावली परक विवाद, मनोवैज्ञानिक ज्ञान के विषय में उल्लेखनीय भारतीय रूपावलियाँ। फिर यहाँ आपका ये इंपॉर्टेंट है, भगवत गीता इंपॉर्टेंट है, बौद्ध धर्म इंपॉर्टेंट है, सूफीवाद इंपॉर्टेंट है, ऊपर नीचे का लिंक है यहाँ पे, और समाकलित योग, ठीक है। विज्ञान तथा आध्यात्मिकता में अविद्या तथा विद्या, पराविद्या, मनोविज्ञान में आत्मज्ञान की उत्कृष्टता। इतना सब पढ़ना है आपको यूनिट वन में, ठीक है। और इतना सब पढ़ने के बाद आपको कहाँ जाने की इच्छा होगी, आपको जाने की इच्छा होगी कैलाश में कि हाँ हाँ ये सब बहुत बढ़िया चीज़ें हैं, जीवन में कुछ नहीं है, ठीक है। अब चलते हैं कैलाश की ओर, लेकिन हमको कैलाश नहीं जाना है, हमको इकाई टू स्टार्ट करनी है। उसके बाद इकाई टू में क्या पढ़ना है हमको, इकाई दो के अंदर शोध प्रविधि तथा सांख्यिकी, ठीक है। शोध किस प्रकार से होगी, रिसर्च, मेथड्स और सांख्यिकी यानी कि स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। स्टैटिस्टिक्स में शुरुआत कहाँ से होगी? एम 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 से, ठीक है। मीन, मीडियन, मोड, ये सब क्या होता है ये भी आपको पूछा गया है। फिर हम बात करेंगे शोध। शोध का अच्छा ये बताइए अर्थ क्या है, शोध का अर्थ क्या है, इसका उद्देश्य क्या है? अरे समाज को ठीक करना, और आयाम, इसके बारे में बात करेंगे। शोध समस्या, ठीक है, चर वेरिएबल तथा परिचालनात्मक परिभाषाएं, प्राकल्पना हाइपोथेसिस क्या होता है, और नमूना चयन, ठीक है, सैम्पलिंग वगैरह वो सब जो होगा, सैंपल नमूना क्या क्या है उसका कैसे हम चयन करेंगे। फिर शोध के संचालन और प्रतिवेदन प्रस्तुत करने में नैतिक आचार, अच्छा क्या नहीं करना है, ये सवाल आया है 2022 में, ठीक है। शोध की रूपावलियाँ, मात्रात्मक, गुणात्मक, शोध का मिश्रित विधि उपागम। शोध की विधियाँ पढ़नी है हमको, ऑब्जर्वेशन, सर्वेक्षण, सर्वे, साक्षात्कार, इंटरव्यू, प्रश्नावली, क्वेश्चनेयर, ठीक है ना, प्रायोगिक, एक्सपेरिमेंटल, अर्ध प्रायोगिक, ठीक है, इसको भी देखना है हमको। उसी के साथ साथ क्षेत्र अध्ययन, है ना, फिर प्रति सांस्कृतिक अध्ययन, घटना विज्ञान, ग्राउंडेड थ्योरी, फोकस ग्रुप, वृत्तांत वर्णन, केस अध्ययन और नृजाति वर्णन, ठीक है, ये सब पढ़ना है आपको स्रोत प्रविधि और सांख्यिकी इकाई दो के अंदर। काफ़ी बढ़िया और लंबा सिलेबस है, तो इसका ध्यान रखें और अच्छे से अपनी पढ़ाई करें अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो। और सेल्फ स्टडी नहीं कर रहे हैं तो टेंशन की बात नहीं है, इस बार आपका नेट जेआरएफ निकलेगा। मनोविज्ञान में सांख्यिकी की बात करें, केंद्रीय प्रवृत्ति का मापन और प्रकीर्णन, ठीक है, स्टैटिस्टिक्स स्टार्ट हो गया यहाँ पे। सामान्य प्रायिकता वक्र, प्राचलिक टी टेस्ट की बात करनी है, टी टेस्ट क्या होता है, तथा गैर प्राचालिक टेस्ट यानी कि sign test, Wilcoxon signed rank test, ये सब क्या होता है, क्या इसके अंदर क्या चीज़ें निकालते हैं। अगर आपने एमए में नहीं पढ़ा है तो इसको बिल्कुल मिस मत करें हमारी क्लासेस में। Mann Whitney test, Kruskal Wallis test और Friedman, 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 power analysis, effect size, फिर यहाँ आएगा आपका सीसी, सहसंबंध परक विश्लेषण, सहसंबंध में गुणन, आघूर्ण, कोटिक्रम, आंशिक सहसंबंध, बहुल सहसंबंध, सहसंबंध की विशेष विधियाँ क्या है, द्विपंक्तिक, पॉइंट, द्विपांक्तिक, चतुष्कोष्ठी और फी गुणांक, है ना, ये सब देखेंगे क्या होता है। और क्या पढ़ना है आपको, आपको पढ़ना है किसके बारे में, प्रतिगमन के बारे में। साधारण रेखीय प्रतिगमन क्या होता है, बहुप्रतिगमन क्या है, फैक्टर विश्लेषण, अनुमान विधियां, क्रमावर्तन तथा निर्वचन, प्रायोगिक अभिकल्प, एनोवा की बात करें, एक तरफा फैक्टोरियल एनोवा, यादृच्छिक ब्लॉक अभिकल्प, पुनरावृत्त मापन अभिकल्प, Latin square, cohort studies, time series, MANOVA, ANCOVA, ये देखिए मैनोवा एनकोवा आपको मिल जाएगा मास्टर्स की किताबों में। एकल विषय अभिकल्प, ठीक है, सिंगल स्टडी वाला जो है उसको भी आप देख लें। फिर हम बात करेंगे इकाई तीन में मनोवैज्ञानिक परीक्षण, परीक्षणों के प्रकार, कौन कौन से टाइप के टेस्ट होते हैं, परीक्षण संरचना में क्या होता है, आइटम राइटिंग, आइटम एनालिसिस, मद की बात हो रही है, परीक्षण का मानकीकरण, विश्वसनीयता क्या होती है, वैधता क्या होती है और मानदंड क्या होते हैं। परीक्षण करने के क्षेत्र, उसमें देखेंगे हम बुद्धि, बुद्धि में परीक्षण करेंगे, क्रिएटिविटी में करेंगे, सृजनात्मकता में, तांत्रिका मनोवैज्ञानिक परीक्षण, ओके, अभिक्षमता, व्यक्तित्व निर्धारण और इंटरेस्ट इन्वेंट्री, इंटरेस्ट, अभिवृत्ति मापने के पैमाने, शब्दार्थ विभेदक, स्टेपल्स और लिकर्ट स्केल, लिकर्ट है। फिर कंप्यूटर आधारित मनोवैज्ञानिक परीक्षण, सवाल आ चुका है, ठीक है। हम्म, फिर विभिन्न विन्यासों में मनोवैज्ञानिक परीक्षण का अनुप्रयोग, फिर निदानात्मक, संगठनात्मक और व्यवसाय, ये है आपकी कौन सी इंडस्ट्री आ जाएगी, ऑर्गेनाइजेशन और व्यवसाय, शिक्षा परामर्श, सेना, जीविका मार्गदर्शन। सवाल उठता है ये सब पढ़े कहाँ से, ओके। चलिए इकाई चार लेक्चर देखते रहिए, अंत में मालूम पड़ेगा आपको कहाँ से पढ़ें। थोड़ा सा प्रमोशन है वो, बट स्टिल ठीक है। इकाई चार, व्यवहार का जैविक आधार, संवेदी तंत्र, सामान्य तथा विशेष संवेदन ग्राही और प्रक्रियाएं, सेंसरी सिस्टम के बारे में पढ़ना है। आपको पढ़ना है तंत्रिका कोशिकाओं के बारे में, उनकी संरचना किस प्रकार से होती है, क्या कार्य करते हैं, प्रकार क्या है, तंत्रिकी आवेग क्या होता है, अंतर अंतर्ग्रथनी संचरण के बारे में और तंत्रिकीय संचारक क्या क्या होते हैं उनके बारे में आपको यहाँ पे स्टडी करनी है। बहुत ही ईजी है ये टॉपिक, है ना। केंद्रीय तथा परिधि तंत्रिका तंत्र क्या होता है, संरचना कार्य क्या होता है और तंत्रिकीय सुगठितता क्या होती है, ये भी काफ़ी सिंपल है। शरीर क्रियात्मक मनोविज्ञान की विधियाँ कौन कौन सी विधियाँ होती है, सूक्ष्म इलेक्ट्रोड अध्ययन, गैर इन्वेसिव विधियाँ, ईईजी स्कैनिंग विधियाँ, विकसित तकनीकें क्या क्या होती हैं, इसको भी आप देख सकते हैं। फिर बात करेंगे पेशी एवं ग्रंथि तंत्र, ये क्या होता है, प्रकार एवं कार्य क्या होता है, मोटिवेशन के कौन कौन से आधार हैं, भूख, प्यास, निद्रा और संभोग, संवेग के जैविक आधार कौन से हैं, उपवलकुटी तंत्र क्या होता है, व्यवहार का हार्मोन द्वारा नियंत्रण क्या होता है, ठीक है, limbic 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 system, आनुवंशिकता तथा व्यवहार, गुणसूत्रीय विसंगतताएं, प्रकृति पालन पोषण वाद विवाद, ट्विन स्टडीज, अडॉप्शन स्टडीज, ठीक है। तो इसमें अगर आप ज्वाइन हैं तो आपको मालूम पड़ेगा जाइगोट क्या होता है। अंडे से शुरुआत करेंगे हम, ठीक है, आपका भी हम क्या कराएंगे, आविर्भाव कराएंगे। फिर इकाई पाँच की बात करें, अवध्यान, प्रत्यक्षण, अधिगम, स्मृति तथा विस्मरण में ध्यान, ध्यान के स्वरूप, ध्यान के मॉडल्स, ये आपको जानना है। प्रत्यक्षण की बात करें, प्रत्यक्षण के अध्ययन के उपागम, गेस्टाल्ट तथा शारीरिक उपागम, प्रत्यक्षणात्मक संगठन, गेस्टाल्ट, आकृति पृष्ठभूमि, संगठन के नियम। फिर प्रत्यक्षणात्मक स्थैर्य, आमाप, आकार तथा रंग, कौन कौन सी थ्योरीज होती हैं गेस्टाल्ट में दी गई हैं, ठीक है, वो सब यहाँ पे आपको काम आएंगी। फिर अभिरूप, गहराई तथा गति का प्रत्यक्षण, प्रत्यक्षण में अभिप्रेरणा तथा अधिगम की भूमिका, आपके परसेप्शन में मोटिवेशन और लर्निंग क्या काम करेंगे वो भी पूछ रहा है आपसे। फिर अगला आता है संकेत अनुसंधान का सिद्धांत, अवधारणाएं तथा अनुप्रयोग, ऊर्ध्वपातन प्रत्यक्षण तथा संबंधित कारक, प्रत्यक्षण का सूचना प्रकरण उपागम, संस्कृति तथा प्रत्यक्षण, प्रत्यक्षणात्मक शैलियाँ, पैटर्न्स की पहचान, प्रत्यक्षण पर पारिस्थितिक दृष्टिकोण।
फिर आपका है अधिगम प्रक्रिया, इसमें आपके सिद्धांत है, थॉर्नडाइक के बारे में पढ़ना है, गुथरी के बारे में पढ़ना है, हल के बारे में पढ़ना है। शास्त्रीय अनुकूलन में देखें पद्धति क्या होती है, पावलोव जी ने क्या बताया, नैमित्तिक में देखेंगे स्किनर जी ने क्या बताया, पुनर्बलन की बात करेंगे, यहाँ पे आपकी आधारभूत परिवर्त्य तथा अनुसूचियाँ, व्यवहार आशोधन किस प्रकार से मॉडलिंग करेंगे और इसके अनुप्रयोग। अधिगम में संज्ञानात्मक उपागम, अव्यक्त अधिगम, प्रेक्षणात्मक अधिगम, वाचिक अधिगम तथा विभेदात्मक अधिगम, ये सब भी आपको कवर करना होगा। अधिगम के क्षेत्र में नवीन प्रवृत्तियाँ, अधिगम का तंत्रिका तंत्र का शरीर विज्ञान, एक छोटी सी जगह होती है जहाँ पे अधिगम सब होता है, ठीक है, तो वो आप जान लें तो आपका ये कवर हो जाएगा। अगला बात करेंगे हम स्मृति एवं विस्मरण के बारे में। स्मृति प्रक्रिया क्या होती है, कहाँ पे मेज़ होती है, कहाँ पे कैबिनेट होता है, कहाँ पे दरवाज़ा होता है, ठीक है। संवेदी स्मृति, अल्पकालिक स्मृति, दीर्घकालिक स्मृति, घटनाजन्य तथा शब्दार्थ विषयक कार्यविधिक, विस्मरण के सिद्धांत, व्यतिकरण, प्रतिनयन विफलता, हास, अभिप्रेरित विस्मरण, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट हैं। अब हम बात करेंगे इकाई छः की। अब देखते हैं कि बाकी के चैनल कैसे बताते हैं इस सिलेबस के बारे में, ठीक है। ओके, थोड़ा सा देखते हैं, ठीक है। हाँ दोस्तों, तो यहाँ पे इकाई छः की बात करेंगे। इकाई छः के अंदर हमको देखना है चिंतन के बारे में, बुद्धि के बारे में और हमको देखना है सृजनात्मकता के बारे में। तो यूजीसी ने आपको ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक दिया है जिसमें आप पढ़ेंगे इस इकाई छः के अंदर चिंतन के बारे में, बुद्धि के बारे में और सृजनात्मकता के बारे में। सबसे पहले यहाँ पे आप देखेंगे कि विचार पूछ रहा है, विचार प्रक्रम पर सैद्धांतिक दृष्टिकोण। हाँ जी दोस्तों, साहचर्यवाद की बात, गेस्टाल्ट, सूचना प्रक्रमण, फीचर इंटीग्रेशन मॉडल। फिर आपको पूछा है संप्रत्यय निर्माण, नियम, प्रकार तथा कार्य नीतियाँ, चिंतन में संप्रत्यय की भूमिका, तर्कना के प्रकार, भाषा और विचार, समस्या समाधान, प्रकार, कार्यनीतियाँ तथा अवरोध, निर्णयन, प्रकार तथा मॉडल्स, मेटा संज्ञान, मेटा संज्ञानात्मक ज्ञान तथा मेटा संज्ञानात्मक नियमन। बुद्धि के बारे में Spearman, Thurst, Thurstone, Jensen, Cattell, Gardner, Sternberg, Goleman, Das, Carr, Parrilla, सृजनात्मकता, टॉरेंस, गैजे तथा जैक्सन, गुईफोर्ड, वेलेक और कोगन, बुद्धि और सृजनात्मकता के बीच संबंध। तो ये देखा दोस्तों आपने, हमने कंप्लीट की इकाई छः में आपको सिलेबस में क्या-क्या पढ़ना है। ओके, ठीक है, तो ये था। अब बात करेंगे हम इकाई नंबर सात की। अब ये किस प्रकार से हम देखते हैं, व्यक्तित्व की बात पूछ रहा है आपसे यहाँ पे, ठीक है, आपकी जो पर्सनैलिटी है वो। उसके बाद आएगा आपका अभिप्रेरण, ठीक है, संवेग, दबाव तथा समायोजन के बारे में आपको यहाँ पे पढ़ना है, ठीक है, मतलब क्या आपका प्रेशर है, ठीक है, इमोशन क्या है, मोटिवेशन क्या है एंड पर्सनैलिटी, सारी चीज़ें आपस में लिंक हैं, इसलिए आपको यहाँ पे इकट्ठा इन्होंने दे दिया है और काफ़ी अच्छी यूनिट है, बड़ी यूनिट है। व्यक्तित्व के निर्धारक तत्व क्या-क्या होते हैं, जैविक तथा सामाजिक सांस्कृतिक ये सवाल आपसे आता है एंड पूछता है, ठीक है, कि जीन्स का क्या महत्व है आपके पर्सनैलिटी के बारे में, आपके व्यक्तित्व के बारे में, ठीक है, आपका समाज किस प्रकार से आपकी पर्सनैलिटी बनाता है और आपकी संस्कृति आपकी पर्सनैलिटी किस प्रकार से बनाएगी। फिर यहाँ आपसे पूछ रहा है अगला अगला आपसे यहाँ पूछ रहा है व्यक्तित्व के अध्ययन के उपागम, मतलब पर्सनैलिटी को हम स्टडी कैसे करेंगे, उसमें क्या क्या अप्रोचेस हैं उसकी हम बात करेंगे। सबसे पहले अस्तित्व परक की, मानववादी, मनोविश्लेषणात्मक, नव फ्रॉइडवादी ने कैसे किया, सामाजिक शिक्षा, विशेषक तथा प्रकार, संज्ञानात्मक, ठीक है, और परावैयक्तिक मनोविज्ञान, ये सब क्या होता है, कौन कौन से उपागम थे किसके अंदर, आपके व्यक्तित्व के अध्ययन के अंदर, उस सबको हमको देखना है। फिर बात करेंगे, अगला आएगा आपका अन्य सिद्धांत, है ना। अन्य सिद्धांत में आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये है आपका लेक्चर नंबर छः। अन्य सिद्धांत की बात करें तो रोटर का लोकस ऑफ कंट्रोल, ठीक है, ये क्या होता है ये भी जानना जरूरी है। सेलिगमैन का एक्सप्लेटोरी स्टाइल्स, अच्छा एक्सप्लेटोरी स्टाइल्स और कोहलबर्ग का मॉरल डेवलपमेंट की थ्योरी, ठीक है, डेवलपमेंट से, और सेलिगमैन का कहाँ से आएगा, ये आएगा आपका अधिगत असहायपन से, इसको आप देखेंगे लेक्चर नंबर छः के अंदर ऑलरेडी। फिर बात करेंगे हम किसकी, आधारभूत अभिप्रेरणात्मक संकल्पनाएं, ठीक है, क्या आधार है, मूल प्रवृत्तियां क्या होती हैं, आवश्यकताएं क्या हैं, अंतर्नोद, उत्तेजना, प्रलोभन और अभिप्रेरण चर्क, चर्क नहीं सॉरी चक्र, सॉरी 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 चक्र, यानी कि साइकिल क्या होती है, नीट साइकिल वाली बात हो रही है यहाँ पे। अभिप्रेरण के अध्ययन के उपागम किस किस ने क्या किस प्रकार से किया, ठीक है। एस आर संज्ञानात्मक क्या कहते हैं, मानववादी, मानवतावादी एक ही बात है, क्या कहते हैं, मनोविश्लेषणात्मक क्या कहते हैं, और जीव पारिस्थितिकीय क्या कहते हैं, किसके बारे में, मेनली आपके मोटिवेशन के बारे में, ठीक है। तो इसको हम करेंगे बहुत अच्छे से क्योंकि इसमें से आपको सवाल पूछता है एंड बढ़िया सवाल बनते हैं, तो इसको हम कंप्लीट करेंगे काफ़ी अच्छे तरीके के साथ। फिर है आपका गवेषणात्मक व्यवहार तथा जिज्ञासा, जुकरमैन द्वारा वर्णित संवेदना की तलाश का विशेषक, ठीक है, उसको भी हम विशेष रूप से देखेंगे, तलाश करेंगे उसकी। फिर उपलब्धि, एफिलिएशन तथा पावर, यहाँ मैक्लीलैंड आ जाएगा आपका। अभिप्रेरण परक अभिक्षमता कौन सा एप्टीट्यूड है, स्वयं नियंत्रण किस प्रकार से आप सेल्फ कंट्रोल कर सकते हैं, है ना, स्वयं को कंट्रोल करेंगे, ठीक है, और प्रवाह करेंगे। फिर आपको अगला पढ़ना है इसी यूनिट के अंदर संवेग के बारे में, यानी कि इमोशंस के बारे में। शरीर क्रियात्मक सहसंबंधक क्या है, संवेग के सिद्धांत काफ़ी अच्छे से कवर किया है फ्री वीडियोस में भी, तो वहाँ से भी आप इसको देख सकते हैं। James Lange, Cannon Bard, Schachter and Singer, Lazarus और लिंडसले, संवेग नियमन किस प्रकार से इसको हम नियमित करते हैं उसकी बात हो रही है। फिर आएगा आपका संघर्ष, स्तोत्र सॉरी स्रोत तथा प्रकार, तनाव तथा तनाव का सामना कैसे होगा, संकल्पना, मॉडल, ए बी सी डी प्रकार के व्यवहार, अच्छा, तनाव प्रबंधन की कार्यनीतियाँ, बायोफीडबैक, ओके, संगीत चिकित्सा, ओके, प्राणायाम और प्रगामी पेशीय विश्रांति, प्राणायाम अच्छे से करें आप, और निर्देशित बिंब विधान, सचेतता, मनन, योगासन, तनाव निवारक प्रशिक्षण। तो ये सब पढ़ना है किसके अंदर, ये सब पढ़ना है आपको यूनिट नंबर एट के, सॉरी सेवन के अंदर। एट अभी हम देखने वाले हैं। एट है आपका सामाजिक मनोविज्ञान यानी कि सोशल साइकोलॉजी। इसके अंदर क्या करना है, सामाजिक मनोविज्ञान की प्रकृति किस प्रकार से होती है, है ना। हम स्टार्ट करेंगे उदय कहाँ से हुआ, आविर्भाव कहाँ से हुआ, विषय क्षेत्र और इतिहास, पारंपरिक सैद्धांतिक दृष्टिकोण, फील्ड थ्योरी, क्षेत्र सिद्धांत, संज्ञानात्मक विसंगतता, समाज जैविकी, मनोगतिक उपागम और सामाजिक संज्ञान। सामाजिक प्रत्यक्षण की बात करेंगे, संप्रेषण और गुणारोपण, अभिवृत्ति और सांस्कृतिक संदर्भ के अंतर्गत इसका परिवर्तन, ठीक है, और प्रसामाजिक व्यवहार क्या होता है, कैसे होता है, किसके अंदर, कंप्लीट सोशल साइकोलॉजी के अंदर। फिर आएगा आपका यहाँ पे समूह तथा सामाजिक प्रभाव, क्या फ़र्क पड़ता है, सामाजिक सुदृढीकरण, सामाजिक आवारगी, ठीक है, लोफिंग, आपकी सामाजिक प्रभाव, समनुरूपता, मित्र समूह का दबाव, अनुनय, अनुपालन, आज्ञापालन, मोस्ट आईएमपी, सामाजिक अधिकार, प्रतिक्रिया, आक्रामकता। फिर समूह गति की नेतृत्व की शैलियाँ तथा प्रभावशीलता, अंतर समूह संबंध के सिद्धांत, अल्पतम समूह प्रयोग, सामाजिक पहचान सिद्धांत, सापेक्ष वंचन सिद्धांत, यथार्थवादी संघर्ष सिद्धांत, संतुलन सिद्धांत, समता सिद्धांत, सामाजिक विनियम सिद्धांत, ठीक है। तो इतने सारे सिद्धांत पढ़ने हैं आपको इसके अंदर, आएंगे आपको एक दो ही, लेकिन फिर भी कवर करेंगे हम सारे, आपको पढ़ना है, ठीक है। फिर यहाँ पे वैयक्तिक स्पेस क्या होता है, पर्सनल स्पेस, पर्यावरण तथा कानून, स्वास्थ्य, अप्लाइड साइकोलॉजी की बात करेंगे, है ना। फिर आएगा हमारा एक बड़ी सी यूनिट, इकाई नंबर नौ, मानव विकास तथा अंतःक्षेप, है ना। ह्यूमन डेवलपमेंट किस प्रकार से होता है, इसमें विकासात्मक प्रक्रम क्या क्या है, प्रकृति सिद्धांत, विकास में विकासात्मक प्रक्रम की अवस्थाएं और सफल चरण। विकास के सिद्धांत में मनोविश्लेषणात्मक क्या दिया है, व्यवहारवादी क्या दिया है और संज्ञानात्मक क्या क्या दिया है। विकास के विविध पहलू के बारे में बात करेंगे, संवेदी गतिक, संज्ञानात्मक, भाषा और संवेगात्मक, सामाजिक तथा नैतिक। मनोविकृति विज्ञान, संकल्पना, मानसिक स्थिति की जांच, वर्गीकरण और कारण। मनश्चिकित्सा, आईएमपी, मनोविश्लेषण, साइकोएनालिसिस, व्यक्ति केंद्रित, गेस्टाल्ट, अस्तित्व परक, स्वीकृति, प्रतिबद्धता चिकित्सा, व्यवहार चिकित्सा, आरईबीटी, सीबीटी, एमबीसीटी, क्रीड़ा चिकित्सा, सकारात्मक मनश्चिकित्सा, समव्यवहार विश्लेषण, द्वंद्वात्मक व्यवहार चिकित्सा, कला चिकित्सा, ठीक है। और मेनली आपकी मनश्चिकित्सा की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। कौन कौन सी चिकित्सा होती है उसकी बात करेंगे यहाँ पे। फिर आपसे पूछ रहा है विद्यालय में अभिप्रेरण तथा अधिगम के सिद्धांतों का अनुप्रयोग।
कि स्कूल्स में किस प्रकार से हम मोटिवेट कर सकते हैं बच्चों को, लर्निंग उनकी इम्प्रूव कर सकते हैं, शैक्षिक उपलब्धियों से जुड़े कारक, अध्यापक की प्रभावशीलता हम कैसे बढ़ा सकते हैं, विद्यालय में मार्गदर्शन कैसे देंगे, उसकी क्या आवश्यकता है, ऑर्गेनाइजेशन में क्या विन्यास तथा तकनीकें इस्तेमाल कर सकते हैं हम, परामर्श कार्य कैसे कर सकते हैं, प्रक्रम क्या होना चाहिए, कैसी प्रोसेसिंग करेंगे, क्या क्या कौशल स्किल होनी चाहिए और टेक्निक्स होनी चाहिए उसके अंदर, ठीक है। तो ये पढ़ना है हमको किसके अंदर, इकाई नंबर नौ के अंदर। अब बात करेंगे हम लास्ट यूनिट की, जो है हमारी कौन सी, इकाई नंबर दस, उभरते हुए नवीन क्षेत्र। यहाँ पे आपको देखना है लिंग के बारे में, फिर गरीबी, ठीक है, पोवर्टी की बात हो रही है, कौन कौन सी टाइप्स ऑफ पोवर्टी है वो भी देखेंगे। अपंगता पढ़नी है तथा प्रवासन के मुद्दे, सांस्कृतिक पक्षपात तथा भेदभाव, लांछन, पार्श्वीकरण तथा सामाजिक यंत्रणा, बाल उत्पीड़न तथा घरेलू हिंसा। फिर हमको पढ़ना है पीस साइकोलॉजी, शांति मनोविज्ञान, पीस से याद आया पॉजिटिव साइकोलॉजी भी पढ़ना है। हिंसा, अहिंसा, मोटे स्तर पर संघर्ष समाधान, संघर्ष समाधान में संचार माध्यमों की भूमिका, सुख शांति और स्व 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 समृद्धि, सुख शांति के प्रकार, सुखवादी तथा आत्मानंदवादी चैत्रिक बल, स्थिति स्थापन और अभिघात उपरांत विकास, ठीक है, मतलब डिसऑर्डर वगैरह पोस्ट ट्रॉमा के बाद क्या क्या होता है, ये सब बात हमको करनी है। फिर यहाँ पे आपको बोल रहा है एच आई वी एड्स के बारे में पढ़ो, एक तारीख को होके गया अभी, कैंसर के बारे में, साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजी, मधुमेह, उच्च रक्तचाप, कोरोनरी, तो ये चाहते हैं आपको कि यहाँ पे क्या बना देंगे आपको, इसके अंदर आपको डॉक्टर भी बना देंगे, ठीक है, तो डॉक्टर बनने के लिए तैयार रहिए। फिर मनोविज्ञान तथा प्रौद्योगिकी के अंतराफलक, डिजिटल लर्निंग, डिजिटल शिष्टाचार, आपके यूनिट वन से भी टॉपिक आते हैं ये सब, साइबर अश्लील साहित्य, उपभोग, निहितार्थ, डिजिटल सामग्री के उपयोग में माता पिता की मध्यस्थता, ठीक है। ओके, तो ये था आपका कंप्लीट सिलेबस आपका UGC NET JRF 2023 के लिए। इसमें हमने कवर किया क्या क्या आपको पढ़ना है, कौन कौन सी यूनिट के अंदर, ठीक है। तो इसको आप देख सकते हैं, ठीक है, ये सारे टॉपिक्स हैं, ये सारे टॉपिक्स आपको पढ़ने होंगे अपने UGC net syllabus के अंदर 2023 वाला। सवाल उठता है कैसे पढ़ें, कैसे पढ़ें, कैसे पढ़ें, मेन सवाल कैसे पढ़ा जाए इस चीज़ को। तो इसके लिए क्या करना होगा आपको, सबसे पहले नंबर वन चीज़ कि चैनल को क्या कर लें आप, सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। पहली बार आ रहे हैं तो ऑलरेडी notification आ रहा है तो बेल दब, दबा लें, नहीं आ रहा है तो, और आ रहा है तो अच्छी बात है, टेलीग्राम पे भी आप ज्वाइन कर लें, ठीक है। जितनी भी आपके पास किताबें हैं सबको उनको उठाइए।